जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्टार्ट हो चुका है और भारत ने भी अपना पहला मैच पाँच जून को खेल खेला है और आयरलैंड को ज़बरदस्त तरीके से हराया है। भारत ने पहले मैच में आयरलैंड के साथ था मैच, जिसमें कि रोहित शर्मा ने ज़बरदस्त रिकॉर्ड बनाया, उसके बारे में समझेंगे। और ICC T twenty ICC T twenty world cup में विजेता टीम को कितनी पुरस्कार राशि मिलेगी, तो 2.45 मिलियन डॉलर मिलेगी। 2.45 मिलियन डॉलर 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 में मिलेगी विजेता टीम को। और रनर रनर टीम को, माने उप विजेता टीम को कितनी मिलेगी, रनर जो टीम रहेगी उसे कितने मिलेगी, 1.28 million dollar, 1.28 million dollar runner team को, और ये विनर टीम को 2.45 मिलियन डॉलर राशि मिलेगी। ये भी ध्यान रखिएगा, इस तरह से प्रश्न बन सकता है। तो हीटमैन के नाम से प्रसिद्ध हमारे भारतीय कप्तान रोहित शर्मा जी ने क्रिकेट में, कि इंटरनेशनल क्रिकेट में 600 छक्का लगाने का रिकॉर्ड बनाया है। कितना? तो 600 छक्का लगाने का रिकॉर्ड बनाया है इंटरनेशनल क्रिकेट में, सिक्स हंड्रेड सिक्स, छः सौ छक्का लगाने का रिकॉर्ड बनाया है। और यह पहले खिलाड़ी बन गए छः सौ छक-, छः सौ छक्का लगाने वाले। इनमें से इन्होंने चौरासी जो है टेस्ट क्रिकेट में चौरासी छक्का टेस्ट क्रिकेट में, वनडे में 323 छक्का और टी ट्वेंटी में एक सौ तिरानवे छक्का लगाया है इन्होंने। कंप्लीट इस तरह से मैंने डिटेल बता दिया है। और ये एक जो रिकॉर्ड बनाया इन्होंने चार सौ निन्यानवे पारियों में, चार सौ निन्यानवे पारियों में छः सौ छक्का लगाया, टोटल चार सौ निन्यानवे पारियों में। क्रिस गेल ने, क्रिस गेल जो है पाँच सौ इक्यानवे, पाँच सौ इक्यावन, फाइव फाइव वन, पाँच सौ इक्यावन पारी में पाँच सौ तिरपन छक्का लगाया है, पाँच सौ तिरपन छक्का लगाया है क्रिस गेल ने, पाँच सौ तिरपन छक्का क्रिस गेल ने। वहीं शाहिद अफरी-, अफरीदी ने, पाकिस्तान के खिलाड़ी शाहिद अफरीदी ने पाँच सौ आठ पारी में, पाँच सौ आठ पारी में चार सौ छिहत्तर छक्के लगाए हैं। चार सौ छिहत्तर छक्के शाहिद अफरीदी, अफरीदी ने लगाए हैं। और आयरलैंड में जब खेलते हुए, आयरलैंड के खिलाफ खेलते हुए रोहित शर्मा ने, हीटमैन रोहित शर्मा ने सबसे कम गेंदों पर टी ट्वेंटी में चार हज़ार रन पूरा किया है। रोहित शर्मा ने ही टी ट्वेंटी में सबसे कम गेंदों पर चार हज़ार रन भी उन्होंने पूरा कर लिया है। तो कितने गेंदों पर पूरा किया है इन्होंने? तो अट्ठाईस सौ साठ, अट्ठाईस सौ साठ गेंदों पर इन्होंने चार हज़ार रन, चार हज़ार से ज़्यादा रन इन्होंने बना लिया है। तो विराट, विराट कोहली ने दो उनतीस सौ गेंदों पर, उनतीस सौ गेंदों पर चार, चार हज़ार रन बनाए थे, उनतीस सौ। विराट कोहली का रिकॉर्ड क्या है? तो उनतीस सौ गेंद पर चार हज़ार रन बनाने का। और पाकिस्तान के खिलाड़ी क्रिकेटर बाबर आजम ने तीन हज़ार उनासी, three zero seven nine, three zero, यहाँ लिख देता हूँ मैं, three zero seven nine, Babar Azam ने थ्री जीरो सेवन नाइन गेंदों पर चार हज़ार रन बनाए हैं। टी ट्वेंटी की बात हो जा रही है, टी ट्वेंटी में। तो इस तरह से रिकॉर्ड अभी जो है कब सबसे कम गेंद पर चार हज़ार रन बनाने का रिकॉर्ड जो है हीटमैन रोहित शर्मा के नाम है। और आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ हो रहा है, कौन सा देश कर रहा है, तो वेस्ट इंडीज और अमेरिका दोनों ही देश मिलकर आयोजन कर रहे हैं। और इसमें बहुत बार मैंने बताया है कि पहली बार आईसीसी टी ट्वेंटी में पहली बार बीस टीमें पार्टिसिपेट कर रही है, सबसे अधिक टीमें पार्टिसिपेट कर रही है, बीस टीमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। कौन सी नई नई कौन सी टीमें पहली बार पार्टिसिपेट कर रही है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, कौन कौन सी तीन टीमें हैं, मैंने बताया है वीडियो में, कमेंट में बताइएगा आप लोग कि तीन टीमें जो है नई टीमें पार्टिसिपेट कर रही हैं, वे कौन सी टीम, उस टीम का नाम क्या है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट है ओलेग कोनोनेंको, ये कौन है? तो ओलेग कोनोनेंको हैं एक हज़ार दिन, कितना, तो एक हज़ार दिन अंतरिक्ष में बिता, बिताने का रिकॉर्ड बनाया है। पहले व्यक्ति बन गए एक हज़ार दिन अंतरिक्ष में बिताने के मामले में, एक हज़ार दिन इन्होंने बिताया है। और एक बार में इन्होंने नहीं बिताया कि एक बार में ही गए हैं और एक हज़ार दिन अंतरिक्ष में, ऐसा नहीं है। इन्होंने यह कारनामा अपने पांचवी अंतरिक्ष यात्रा के दौरान किया है। पांचवी अंतरिक्ष यात्रा के दौरान इन्होंने किया है। अभी यह अंतरिक्ष में ही है और सितंबर, सितंबर 2024 में ही वापस आएंगे, तो एक हज़ार प्लस दिन हो जाएगा इनके साथ। तो जब ये वापस आएंगे उसमें भी वीडियो आएगा, रिकॉर्ड कितना बनता है जब वो वापस आते हैं, जिस दिन वापस आएंगे, अनुमान है सितंबर 2024 में ही वापस आएंगे अंतरिक्ष से। तो पांचवी अंतरिक्ष यात्रा के दौरान इन्होंने अपना एक हज़ार दिन पूरा कर लिया अंतरिक्ष में रहने का। इन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ा है, प्रश्न यहाँ भी बन सकता है। तो इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है गेनेडी पडलका, ये जो नाम है गेनेडी पडलका, ये भी रूस के हैं, रूस के अंतरिक्ष यात्री ये भी हैं और ये भी रूस के ही हैं, तो रूस के ही दोनों हैं। ओलेगो कोनोनेंको ने रिकॉर्ड तोड़ा है, केनेडी पडलका का रिकॉर्ड तोड़ा है इन्होंने। केनेडी पडलका ने आठ सौ अठहत्तर, एट सेवन एट दिन अंतरिक्ष में बिताने का रिकॉर्ड था इनके नाम, एट सेवन एट डेज अंतरिक्ष में बिताने का रिकॉर्ड था। और भारत की, भारतीय अमेरिकी जो अंतरिक्ष यात्री है सुनीता विलियम्स, सुनीता विलियम्स तीसरी बार अंतरिक्ष में जाने का रिकॉर्ड बना लिया। अंतरिक्ष में तीसरी बार जाने वाली पहली महिला बन गई है। अंतरिक्ष में अंतर्राष्ट्रीय स्पेस जो सेंटर है, अंतरिक्ष में अंतर्राष्ट्रीय स्पेस सेंटर जो है अंतरिक्ष में, वहाँ पर यह गई हैं। सुनीता विलियम्स पहली महिला बन गई है तीन बार, याद रखिएगा, तीन बार अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला, भारतीय अमेरिकी भारतीय महिला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
दक्षिण अमेरिकी देश है एक पेरू, दक्षिण अमेरिकी देश एक पेरू है जो कि भारतीय पेमेंट सिस्टम यूपीआई को, यूपीआई यानी कि unified payment interface, unified payment interface को सिस्टम को अपनाने वाला या स्टार्ट करने वाला पहला देश बन गया है। दक्षिण अमेरिका का पहला देश बन गया, वर्ल्ड का पहला देश नहीं, दक्षिण अमेरिका का पहला देश बन गया है। दक्षिण अफ्रीका का अमेरिका का पहला देश बन गया है। तो यूपीआई की शुरुआत कब हुई थी? तो यूपीआई की जो शुरुआत हुई थी, गवर्नर उसमें आरबीआई के गवर्नर रघुराम राजन थे। 11 अप्रैल दो हज़ार सोलह को शुरुआत हुई थी। 11 अप्रैल 2016 को इसका इसको लॉन्च किया गया था यूपीआई को, और बैंकों द्वारा 25 अगस्त 2016 को इस पर काम करना शुरू कर दिया गया था। तो 25 अगस्त 2016 भी ऑप्शन में हो सकता है, कभी 11 अप्रैल भी हो सकता है, 11 अप्रैल 2016 या फिर 25 अगस्त, 25 अगस्त, ये से दोनों ही नाम है, याद रखिएगा, अगस्त 2016। तो 2016 11 अप्रैल को लॉन्च किया गया था और 25 अगस्त से बैंकों ने उसे अपलोड करना शुरू किया था, सिस्टम पर डालना शुरू कर दिया था। तो 25 अगस्त भी ऑप्शन में हो सकता है। तो यूपीआई पेमेंट सिस्टम को लागू करने वाला देश कौन कौन से हैं? पहला देश कौन सा है? तो पहला देश तो नेपाल है। कौन कौन से देश हैं? तो Singapore, Nepal, Malaysia, UAE, France, Britain, Mauritius, Sri Lanka, ये सभी जगह यूपीआई पेमेंट सिस्टम लागू है। और पेरू की राजधानी क्या है? तो लीमा है। पेरू की राजधानी L I M A, Lima, Lima है पेरू की राजधानी। और पेरू दक्षिण अफ्रीका अमेरिका का देश है। और इसकी जो पांच पेरू की पेरू के जो नेबर कंट्री हैं, माने पड़ोसी पड़ोसी देश है, पांच पड़ोसी देश है, कौन कौन से हैं उनका भी नाम मैं बता दे रहा हूँ, लिस्ट लिख लीजिएगा आप लोग, नोट डाउन कर लीजिएगा। उसका जो पांच पड़ोसी देश है, कोलंबिया, ऊपर से बता रहा हूँ मैं, एक मैप यहाँ मैं इसको डिलीट करता हूँ, मैप तो नहीं लाया, बस बता देता हूँ, अंदाज समझ में आ जाएगा। इसे डिलीट करके मैं ये मैप बना देता हूँ, यहाँ समझ में आ जाएगा यहाँ से। ये देखिए, ये मान लीजिए ये दक्षिण अमेरिका है, ओके, ये दक्षिण अमेरिका, यहाँ पे पेरू है, पेरू यहाँ पे है, ठीक है। ये प्रशांत महासागर, इधर प्रशांत महासागर है, प्रशांत महासागर सटा हुआ यह देश है, प्रशांत महासागर के साथ सीमा साझा करती है पेरू की। तो कोलंबिया यहाँ हो जाएगा, कोलंबिया यहाँ हो जाएगा, इक्वाडोर इधर हो जाएगा, ब्राज़ील, उसके बाद हो जाएगा बोलीविया, इधर हो जाएगा बोलीविया, और यहाँ हो जाएगा चिली, ये चिली। इस तरह से पांच देश हैं, पांच पड़ोसी देश हैं पेरू के। अब पेरू की राजधानी मैंने बता दिया लीमा है, L I M A Lima, इसे भी ध्यान रखिएगा, लीमा है। और यूपीआई को, यूपीआई सिस्टम को यूज करने वाला या लागू करने वाला पहला देश नेपाल बना था। और पहला यूरोपीय देश कौन कौन सा बना था? तो फ्रांस बना था। यूरोप का पहला देश फ्रांस बना था।
और यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो unified payment interface, unified payment inter interface. और किसके द्वारा लॉन्च किया गया था यह यूपीआई सिस्टम जो है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो एनपीसीआई सिस्टम, एनपीएससी, एनपीसीआई द्वारा। तो एनपीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, प्रश्न में ये भी पूछ सकता है। तो एनपीसीआई का फुल फॉर्म होता है national payment corporation of India. National payment corporation of India द्वारा इसे यूपीआई को लॉन्च किया गया था। एक एक पॉइंट को हमने यहाँ पर समझने का प्रयास किया है। कोई फिर भी अगर कोई पॉइंट छूट जाता है, बच जाता है, तो कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन जरूर पिन कीजिएगा, जरूर डालिएगा, वहाँ से आपको फिर नेक्स्ट वीडियो में या कमेंट में ही आपको जवाब मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट टॉपिक क्या है? तो नेक्स्ट टॉपिक है रविंद्र दत्ताराम वायकर। ये कौन है? तो रविंद्र दत्ताराम रायकर वायकर यह महाराष्ट्र के महाराष्ट्र के मुंबई उत्तर पश्चिम मुंबई उत्तर पश्चिम लोकसभा है, यह लोकसभा का क्षेत्र है। मुंबई उत्तर पश्चिम लोकसभा सीट से, इसी लोकसभा सीट से सबसे कम अंतर से विजयी होने वाले उम्मीदवार हैं रविंद्र दत्ताराम वायकर। किस पार्टी के हैं? तो शिवसेना शिंदे गुट, हमने बताया था ना, शिवसेना शिंदे गुट, शिंदे गुट पार्टी के हैं। तो शिवसेना शिंदे गुट पार्टी के चुनाव चिन्ह क्या है, कमेंट सेक्शन में यह बताइएगा। हम लोगों ने अभी दो दिन पहले ही वीडियो पढ़ा था कि शिवसेना शिंदे गुट का चुनाव चिन्ह क्या है और शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट का शिव चुनाव चिन्ह क्या है। तो शिवसेना शिंदे गुट की पार्टी के ये प्रत्याशी थे और इन्होंने सबसे कम अंतर से, कितने अंतर से, तो 48 वोट से इन्होंने विजय प्राप्त की है। 48 यानी forty eight forty, forty eight vote से इन्होंने विजय प्राप्त की है रविंद्र दत्ताराम वायकर। और 18वीं लोकसभा के नेता जो चुने गए हैं, एनडीए के नेता चुने गए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, और ये प्रधानमंत्री पद का शपथ नौ जून 9 जून 2024 को शाम को 6 बजे लेंगे। 9 जून को शपथ लेंगे ये, इनका निमंत्रण यह मिल चुका है राष्ट्रपति जी, राष्ट्रपति जी द्वारा। 9 जून को शपथ ये ग्रहण करेंगे। और अठारहवीं लोकसभा में, अठारहवीं लोकसभा में 4 युवा सांसद भी चुने गए हैं। सबसे युवा सांसद 4 चुने गए हैं, जिनका नाम और उनका लोकसभा क्षेत्र बहुत ज़रूरी है याद रखना, वहाँ से प्रश्न बन सकते हैं, क्योंकि नाम और लोकसभा क्षेत्र जो है सभी का याद रखना जरूरी है। तो कौन कौन से हैं? फर्स्ट नंबर पे है पुष्पेंद्र सरोज। पुष्पेंद्र सरोज उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी लोकसभा से ये निर्वाचित हुए हैं। यह समाजवादी पार्टी के नेता हैं, समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार हैं। और सेकेंड नंबर पे प्रिया सरोज, ये 3 महिलाएं हैं। ये जो प्रिया सरोज, संजना जाटव और शांभवी चौधरी, ये 3 महिलाएं युवा सांसद बनी हैं। और पहले जो है पुष्पेंद्र सरोज, ये पुरुष है, कौशाम्बी लोकसभा से ये निर्वाचित हुए हैं, समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार हैं। दूसरी है प्रिया सरोज, मछली शहर, मछली शहर भी लोकसभा क्षेत्र, ये जो शहर का लोकसभा क्षेत्र का नाम है मछली शहर, तो ये भी उत्तर प्रदेश में ही है मछली शहर, उत्तर प्रदेश में, और समाजवादी पार्टी के ही उम्मीदवार है प्रिया सरोज भी। प्रिया सरोज भी समाजवादी पार्टी की ही उम्मीदवार हैं। और तीसरे हैं संजना, और प्रिया सरोज के जो पिता का नाम है तूफानी सरोज, ये भी ध्यान रखिए, तूफानी सरोज इनके पिता का भी नाम है, पिता का नाम, ये भी नेता हैं। और पुष्पेंद्र सरोज, इनके पिता का नाम इंद्र, इंद्रजीत सरोज नाम है, ये भी पिछले बार के 2019 वाले लोकसभा में इनके पिता हार गए थे, उनके हार का बदला इन्होंने जीत कर ले लिया है। तो राजनीतिक परिवार से ही बिलोंग करती हैं सभी। संजना जाटव, संजना जाटव भरतपुर लोकसभा क्षेत्र से विजय प्राप्त की है। भरतपुर लोकसभा कहाँ है? तो राजस्थान में है। राजस्थान के भरतपुर लोकसभा से कांग्रेस प्रत्याशी, आईएनसी यानी इंडिया इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रत्याशी हैं ये संजना जाटव। शांभवी चौधरी समस्तीपुर बिहार की, बिहार में लोकसभा क्षेत्र है ये समस्तीपुर बिहार लोकसभा क्षेत्र की क्षेत्र से विजय प्राप्त की है। लोक जनशक्ति पार्टी एलजेपी, लोजपा जिसे हिंदी में लोजपा कहते हैं शॉर्ट में, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान की पार्टी, जिसके कि वर्तमान में अध्यक्ष चिराग पासवान है। चिराग पासवान इस पार्टी से इन्होंने शांभवी चौधरी ने विजय प्राप्त की है। और सभी की उम्र जो है 25 वर्ष के आसपास है। जैसे पुष्पेंद्र सरोज की उम्र जो बताई जा रही है 25 वर्ष तीन तीन महीना, 25 वर्ष तीन महीना, 25 वर्ष तीन महीना पुष्पेंद्र सरोज की, और प्रिया सरोज की 25 वर्ष 7 महीना बताई जा रही है इस तरह से। और संजना जाटव जी की 25 और 26 के बीच में इन दो चारों का एज है। तो इस तरह से ये प्रश्न बन सकता है। सबसे कम उम्र के कौन होंगे, तो इसका आप जब लिस्ट आएगा तो मैं बता दूंगा, इनमें से पूरा डिटेल अभी नहीं आया है। तो सबसे कम उम्र के कौन है, तो मुझे लगता है प्रिय पुष्पेंद्र सरोज ही होंगे, जो कि कौशाम्बी लोकसभा से हैं। तो ये कंप्लीट इनका लोकसभा क्षेत्र और पार्टी किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, एक एक पॉइंट को मैंने बताने की कोशिश किया है, तो इसको ध्यान से रख लीजिएगा। और शांभवी चौधरी जो हैं किस पार्टी से बिहार की हैं, लोक लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान ये गुट की है, यानी कि चिराग पासवान की पार्टी से हैं। तो इस तरह से अब वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा। एक एक पॉइंट को हमने यहाँ समझने का प्रयास किया है। और कोई पॉइंट है क्या यहाँ? और एक पॉइंट और एक क्वेश्चन है, चलिए एक और टॉपिक है, नागी पक्षी अभयारण्य और नकटी पक्षी अभयारण्य। नागी पक्षी अभयारण्य और नकटी पक्षी अभयारण्य कहाँ है, यह न्यूज में क्यों है? यह बिहार के जमुई में है। जमुई जो जिला है, जमुई जमुई जिला है। अगर आप कोई जमुई से बिलोंग करते हैं या इस और इस पक्षी अभयारण्य में के बारे में जानते हैं, घूमे हैं, वहाँ का दृश्य कैसा है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो बिहार के जमुई जिला में यह दोनों पक्षी अभयारण्य आमने सामने ही है, नागी पक्षी अभयारण्य और नकटी पक्षी अभयारण्य, इन दोनों को रामसर स्थल में शामिल कर लिया गया है, रामसर स्थल में शामिल कर लिया गया है। और इस तरह से भारत में रामसर स्थलों की संख्या कितनी हो गई है, तो बिरासी हो गई, इसे भी ध्यान रखिएगा, 82 हो गई है।
ये लास्ट नकटी है और सेकेंड लास्ट नागी पक्षी अभयारण्य है। तो भारत में रामसर स्थलों की संख्या बिरासी हो गई है, 82 हो गई है। रामसर स्थल कहाँ है? तो रामसर क्या है? तो रामसर एक शहर है, ईरान का एक शहर है, ईरान का एक शहर है। इसके बारे में हम लोगों ने बहुत बार पढ़ा है, तो आज भी मैं शॉर्ट में बता देता हूँ, जो पहली बार वीडियो पर आए हैं उनके लिए जानकारी हो जाएगा। तो रामसर जो है ईरान का एक शहर है, ईरान देश का एक शहर है, जहाँ की 2 फरवरी 1971 में रामसर आर्द्र भूमि समझौता हुआ था, रामसर वेटलैंड समझौता हुआ था। तो उसी लिए 2 फरवरी को, इसी की याद में 2 फरवरी को हम लोग रामसर वेटलैंड दिवस या रामसर आर्द्र, आर्द्र भूमि दिवस मनाते हैं। और भारत ने इस पर कब हस्ताक्षर किया था? तो भारत इसका मेंबर बन गया था 1982 में, उन्नीस सौ बिरासी में। ये देख, देख ली, उन्नीस सौ बिरासी में। देखिए याद करने के लिए बिरासी रामसर स्थल की संख्या और उन्नीस सौ बिरासी में भारत ने सा-, साइन भी किया था, हस्ताक्षर भी किया था, रामसर स्थल का मेंबर भी बन गया। तो ये याद करने के लिए दोनों आपको सुविधा हो जाएगा। और 2 फरवरी को हम लोग रामसर स्थल दिवस भी मनाते हैं। रामसर ईरान का एक शहर है। रामसर कहाँ है? तो ईरान का एक शहर है। इस तरह से आज का वीडियो यही खत्म होता है। आज ही के टॉपिक जो है इतना ही है और कुछ नहीं है आज। तो आशा करता हूँ आप लोगों को टॉपिक पसंद आया होगा। वीडियो से एक एक इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट जानकारी आप लोगों को मिली होगी। इसी आशा और उम्मीद के साथ मिलते हैं फिर नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद। जय हिंद।